Hello दोस्तों, कैसे हो आप सभी? MAMTA KITCHEN RECIPES में आप सभी का स्वागत है। आज की इस Video में मैं आपके लिए बनाने जा रही हूँ आलू का टेस्टी और डिलीशियस हलवा। हलवा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये पाँच मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, जिसे मैंने बॉईल करके लिया है। अब आपको इन बॉईल किए हुए आलू को इस तरह से कद्दूकस से कद्दूकस कर लेना है, अच्छे से मैश कर लेना है। सभी आलू को कद्दूकस करने के बाद गैस पर हम लेंगे कढ़ाई और इसमें आपको ऐड करना है देसी घी। मैं यहाँ पर दो बड़े चम्मच देसी घी ऐड कर रही हूँ। ऐसा नहीं है कि आपको इतना ही घी लेना है, आप चाहें तो कम ले सकते हैं, आप चाहें तो ज़्यादा भी ले सकते हैं। घी की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। ज़्यादा घी डालेंगे तो ज़्यादा घी का अच्छा टेस्ट आएगा, कम डालेंगे तो कम घी में भी ये हलवा बन जाएगा। घी के गर्म हो जाने के बाद सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट। मैंने यहाँ पर ड्राई फ्रूट को छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके इसमें ऐड किया है। ड्राई फ्रूट को आपको बिल्कुल लो फ्लेम पर और एक से दो मिनट ही भूनना है। थोड़ी देर भूनने के बाद इसे आपको निकाल लेना है। अब आपको इस गर्म घी में ऐड करना है आलू, जो हमने कद्दूकस करके रखे हुए थे वो सभी आलू आपको इसमें ऐड कर लेने हैं और अच्छे से मिक्स करते हुए इसे आपको पकाना है। ध्यान रहे गैस की फ्लेम को आपको बिल्कुल लो रखना है और स्टार्टिंग में ये आलू बहुत ज़्यादा चिपकेंगे तो आपको इसे लगातार चलाते हुए पकाना है। आलू को आपको इस तरह से पकाने में लगभग 15 से 20 मिनट लगेंगे, इसलिए बिल्कुल लो फ्लेम पर थोड़ा पेशेंस के साथ इसे पकाते रहें और इस तरह से लगातार चलाते रहना है। इस तरह से बनाया गया ये Aloo Ka Halwa बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनेगा। एक बार आप खाओगे तो आपका फेवरेट हो जाएगा ये हलवा। और इस आलू के हलवे को आप व्रत में भी बनाकर खा सकते हैं। तो महाशिवरात्रि पर आप इस Recipe को ज़रूर ट्राई कर कर देखिएगा। यकीन मानिए आपको ये Recipe बहुत ज़्यादा बढ़िया लगने वाली है। इसे पकाते हुए लगभग 15 से 20 मिनट हो गए हैं और आप इसका टेक्सचर देख पा रहे हैं। आलू ने अच्छे से भून करके घी छोड़ रखा है, यानी कि अच्छे से पक गया है। अब आपको इसमें ऐड करना है दूध। तो मैंने यहाँ पर गर्म दूध में एक बाउल दूध लिया है। इसमें कुछ केसर के रेसे ऐड किए हुए थे जिससे केसर का फ्लेवर इस दूध में अच्छे से आ जाए। और इस दूध को आपको इसमें ऐड कर लेना है। मलाई के साथ मैंने ये दूध लिया है। अब आपको इस दूध को आलू के साथ अच्छे से मिक्स करते हुए पका लेना है। धीरे धीरे ये आलू सारा दूध अपने अंदर ऑब्जर्व कर लेगा और इससे बहुत ही अच्छा बढ़िया टेक्सचर आ जाएगा आपके हलवे का। साथ ही मैं यहाँ पर ओनली फ़ोटो के लिए थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर ऐड कर रही हूँ। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे फुल स्किप भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बिना इस कलर के भी आपका हलवा बहुत ही बढ़िया दिखने वाला है, बहुत ही बढ़िया बनने वाला है।
तो ये आप मत डालिएगा। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा ये फूड कलर ऐड कर लिया है। दूध डालने के बाद अब आपको तब तक इसे फिर से पकाना है जब तक कि दूध सारा ऑब्जर्व ना कर ले ये Aloo Ka Halwa और घी ना छोड़ दे फिर से, तो तब तक आपको इसे फिर से पका लेना है। दूध डालने के बाद और कुछ देर पकाने के बाद आप इसका टेक्सचर देख पा रहे हैं, आलू के हलवे ने अच्छे से भून करके घी छोड़ रखा है, यानी कि ये तैयार हो गया है। अब आपको इसमें ऐड करनी है चीनी। तो मैं यहाँ पर हाफ कप चीनी ऐड कर रही हूँ। मीठा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप इसमें थोड़ा तेज़ मीठा भी ऐड कर सकते हैं। चीनी ऐड करने के बाद और अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा इलायची पाउडर। मैंने यहाँ पर इलायची के दानों को थोड़ा कूट करके इसमें ऐड किया है जिससे एक अच्छा फ्लेवर आ जाए। और आप देख पा रहे हैं इस हलवे का टेक्सचर कितना बढ़िया लग रहा है, जितना ये देखने में लजीज रख रहा है उससे भी कई ज़्यादा ये खाने में टेस्टी है। तो एक बार आप मेरे कहने से इस Recipe को ज़रूर ट्राई कर कर देखिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये Recipe कैसी लगी। तो लास्ट में हम इसमें ऐड कर लेंगे जो ड्राई फ्रूट हमने स्टार्टिंग में भून करके रखे हुए थे, वो सभी ड्राई फ्रूट आपको इसमें ऐड कर लेने हैं। ड्राई फ्रूट ऐड करने के बाद लगभग एक से दो मिनट तक बिल्कुल लो फ्लेम पर और भून लेना है और उसके बाद आपका ये जो हलवा है वो बन करके तैयार हो गया है। आप इसका टेक्सचर देख पा रहे हैं, हलवे ने पूरा घी छोड़ दिया है और बहुत ही डिलीशियस और बढ़िया हलवा बनकर के तैयार हो गया है। तो आप इस गर्मा गर्म आलू के हलवे को सर्व करें और Recipe अच्छी लगी है तो Video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप इस डिलीशियस आलू के हलवे का मज़ा लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे नई Video में नई Recipe के साथ। तब तक के लिए बाय।